देखो, नॉर्थ कोरिया एक ऐसा देश है जो वैसे न्यूज़ में रहता है because of missile launch, धमकी दे दी, यूएस के साथ इश्यूज हो गए, मगर हाल ही में इन्होंने काफ़ी एक मैं कहूँगा अजीब सा निर्णय लिया। अजीब सा इसलिए क्योंकि इन्होंने टोक्यो ओलंपिक्स 2021 में जो समर ओलंपिक्स होंगे इन जापान, जापान के कैपिटल टोक्यो में, इससे कर लिया विड्रॉ। ये कह रहे हैं कि हम यहाँ पे पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। रीज़न क्या है? रीज़न ये कहते हैं कोविड नाइन्टीन। ये कह रहे हैं कि देखिए हमारा देश बहुत ही केयरफुल है इस पेंडेमिक को लेकर, हमारे देश में पेंडेमिक फैला नहीं है इनके हिसाब से जो डेटा इनका है। और ये लोग कह रहे हैं कि हम ये जो गेम्स हैं ये स्किप करेंगे, इवन दो बाकी जो बड़े देश हैं चाइना, इंडिया, यूएस, रशिया, ये सब यहाँ पे पार्टिसिपेट कर रहे हैं। खैर नॉर्थ कोरिया का निर्णय है ना। हुआ यहाँ पर यह है कि इनके विड्रॉ करने से इंडिया के मेडल चांस डायरेक्टली काफ़ी हद तक बढ़ जाते हैं। ना यहाँ पे आप क्वेश्चन पूछेंगे, अच्छा सही में मतलब नॉर्थ कोरिया क्या मतलब इतना बड़ा एक परफॉर्मर है ओलंपिक्स में कि इनके जाने से इंडिया को फ़ायदा होगा? सुनने में तो ये आता है कि ये काफ़ी गरीब देश है, यहाँ पे भुखमरी है, लोगों के पास खाने को नहीं है। देखिए वो सब बातें अपनी जगह है, मगर जहाँ पे इनकी सरकार काम करती है काफ़ी इफेक्टिव तरीके से काम करती है, स्पेशली ऐसे स्टेज पर जहाँ पे इनकी कंट्री की इमेज का सवाल हो। आप जान के हैरान होंगे कि जो 2016 के समर ओलंपिक्स थे इन ब्राज़ील, इसमें आप अगर देखो मेडल टैली तो यूएसए था नंबर वन पे, चाइना था नंबर थ्री पर और साउथ कोरिया था रैंक एट पर। नॉर्थ कोरिया की रैंक इनके कंट्री की हालत के हिसाब से काफ़ी अच्छी थी। इनकी ओवरऑल रैंक थी थर्टी फोर्थ। यहाँ पे आप देखोगे ये रैंक बेहतर है टर्की से। जी हाँ, नॉर्थ कोरिया ने टर्की से अच्छा परफॉर्म किया, अजरबैजान से अच्छा परफॉर्म किया, थाईलैंड, बेल्जियम, ये सब काफ़ी बड़े देश हैं। और जो टोटल मेडल थे नॉर्थ कोरिया के ये थे सेवन, इसमें से दो थे गोल्ड मेडल। इसके कंपैरिजन में हमारे प्यारे भारत ने जीते गिनती के दो मेडल, एक सिल्वर एक ब्रॉन्ज। हमारा जो मित्र देश है इसराइल, यहाँ पर भी दोस्ती निभा रहा है, ये भी हमारे साथ खड़ा हुआ विद टू मेडल्स, दोनों bronze. Pakistan overall zero medal, जो काफ़ी अजीब है। वो क्लेम करते हैं कि मार्शल रेस है, काफ़ी स्ट्रांग है, मगर ओवरऑल ओलंपिक्स में काफ़ी पुअर परफॉर्मेंस है इनकी। तो ये सब जो देश है ये नॉर्थ कोरिया से एक्चुअली काफ़ी पीछे हैं when it comes to medal tally. Now यहाँ पे आप कहेंगे अच्छा नॉर्थ कोरिया ने मेडल जीते भी होंगे तो शायद जिम्नास्टिक्स में मे बी नहीं। आप जान के हैरान होंगे कि नॉर्थ कोरिया का जो मेन स्पोर्ट है जिसमें ये जीतते हैं ये है वेट लिफ्टिंग। आप देखोगे जो मेजॉरिटी ऑफ इनके मेडल्स हैं गोल्ड और सिल्वर, ये आए हैं फ्रॉम वेट लिफ्टिंग कैटेगरी, और उसमें भी women 75 KG, men's 56 KG, women 75 plus KG, इसमें इन्होंने कमाल के एथलीट्स प्रोड्यूस किए हैं और ये टक्कर देते हैं अमेरिकन्स को, चाइनीज़ को, और मैं यही कहूँगा they are punching way above their weight. Now Indian perspective से आप अगर सोचो ना तो जो ये स्पोर्ट है वेट लिफ्टिंग, ये भारत के लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जो हमारे एथलीट है ये भी टारगेट करते हैं वेट लिफ्टिंग को। इंडिया के जो प्राइमरी स्पोर्ट्स हैं टू अचीव द मेडल, इसमें होते हैं आर्चरी है, उसके अलावा आप कह सकते हैं बॉक्सिंग है, वेट लिफ्टिंग है, फिर उसके अलावा कुछ और स्पोर्ट्स हैं। Now weight lifting में भारत के मेडल मिलने के चांसेस काफ़ी हद तक बढ़ जाते हैं नॉर्थ कोरिया के विड्रॉ के बाद। और ये मेरी स्टेटमेंट नहीं है, ऐसा नहीं है कि मैं कोई नेगेटिव सोच रहा हूँ कि अच्छा वो बाहर निकल गए तब हम जीत जाएंगे।
ये भारत के जो ऑफिशियल वेट लिफ्टिंग कोच है, इन्होंने खुद कहा है कि happy to hear about North Korea withdrawing from Tokyo Olympics. ये ऑब्वियस बात है, इसका डायरेक्ट फायदा मिलेगा भारत को और इसमें शर्माने की कोई बात नहीं है। मेहनत तभी हमारी लगेगी, हमको बीट करना होगा बाकी एथलीट्स को, मगर मेडल मिलने के चांसेस मैं कहूँगा बहुत हद तक इससे बढ़ जाती हैं। और किन एथलीट्स को यहाँ पे फायदा होगा, देखो प्राइमरली यहाँ पे बात की जा रही है मीराबाई चानू की। ये हैं एक female weight lifter in the 48 weight category. माना जा रहा है कि आराम से जो इनकी परफॉर्मेंस रही है ये सिल्वर या फिर ब्रॉन्ज मेडल जीत सकती हैं in the upcoming Olympic games. क्योंकि क्या है कि अभी के लिए जो इनकी परफॉर्मेंस है ना, ये आप कह सकते हैं दुनिया में फोर्थ स्पॉट पे है अगर हम बात करें वर्ल्ड चैंपियनशिप की। अभी हाल ही में आपको पता होगा 2019 की जो वर्ल्ड वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप है ये हुई थी थाईलैंड में, पताया इन थाईलैंड। तो वहां पे आप अगर देखो तो थर्ड स्पॉट पे थी नॉर्थ कोरिया की री सॉन्ग गुम। ये अगर ओलंपिक्स में नहीं होती तो आराम से इंडिया की जो मीराबाई चानू है ये जीत सकती हैं ब्रॉन्ज मेडल। इनके ऊपर जो वेट लिफ्टर्स हैं वो ज़्यादातर है चाइनीज। मगर यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग बात ये भी आती है कि इंडिया ना सिर्फ ब्रॉन्ज, इंडिया जीत सकता है सिल्वर एज वेल। क्योंकि देखो अभी के लिए क्या है, जो चाइनीज वेट लिफ्टर्स हैं वो आराम से 209 केजी लिफ्ट कर लेते हैं। री सॉन्ग गो इनकी कैपेसिटी है अराउंड 204 केजी। भारत की जो एथलीट है मीराबाई, इनका बेस्ट है अभी के लिए 201 केजी। और इनके नीचे आप अगर देखो फिर आते हैं अमेरिकन एथलीट, इनका बेस्ट अभी के लिए 195 केजी के आसपास है। तो आप ये कह सकते हैं कि इनके नीचे के जो एथलीट हैं वो कहीं से भी इनको रीच नहीं कर पाएंगे। फिर एक एस्पेक्ट यहाँ पर यह भी आता है कि ओलंपिक्स में पर कैटेगरी एक कंट्री अपना एक ही वेट लिफ्टर भेज सकती है। मतलब कि 45 केजी की जो कैटेगरी है ना, वहाँ पर चाइना भेजेगा सिर्फ एक ही वेट लिफ्टर, इंडिया भेजेगा सिर्फ एक ही, बाकी कंट्रीज भी एक ही भेजेंगी। तो इससे माना जा रहा है कि चाइना आराम से ले जाएगा गोल्ड मेडल, उसके बाद सिल्वर और ब्रॉन्ज आराम से मिल सकता है इंडिया को। ना इनके अलावा अगर हम बात करें तो विनेश फोगट के भी चांसेस काफ़ी हद तक बढ़ जाते हैं because of North Korea's withdrawal 53 KG की कैटेगरी में। और नॉर्थ कोरिया की जो पाक योंग मी है, इनके विड्रॉल के बाद इनके जीतने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं, ये भी जीत सकती है यहाँ पर ब्रॉन्ज मेडल। तो इंडिया के लिए काफ़ी पॉजिटिव न्यूज़ है। इंडियन ओलंपिक कमेटी का टारगेट ये है कि इंडिया इस बार एटलीस्ट 10 मेडल जीते इन दी ओलंपिक्स। अगर ये हम अचीव कर पाते हैं तो ये होंगे हिस्टोरिक ओलंपिक्स फॉर इंडिया। और वीडियो खत्म करने से पहले आपसे एक क्वेश्चन भी मैं पूछूंगा। क्वेश्चन आपके लिए ये है कि 2024 के समर ओलंपिक्स ये कौन सा देश होस्ट करेगा? सिंपल क्वेश्चन है, नीचे कमेंट सेक्शन में आंसर करो। सही आंसर मैं आपको दूंगा नहीं बिकॉज आपको बस एक सिंपल गूगल सर्च करनी है, आपको आंसर मिल जाएगा, मगर आपको इसके बारे में पता होना चाहिए even without using the search engine. और फाइनली मैं ये भी ऐड करना चाहूँगा कि आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, चाहे एसएससी हो, bank, railways, IIT, any examination, Unacademy dot com पे जाओ, क्लिक करो अपने एग्जाम पर, गेट Subscription पे, और जो यहाँ पर ओरिजिनल प्राइस है ये पे मत कर देना, सीधा यहाँ पर कोड यूज़ करो PD10 और ये होगा आपका discounted price after using the code PD10। तो यूज़ करिए discount code and save money. इसी नोट के साथ यह वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.